हेलो फ्रेंड्स, java प्रोग्रामिंग के वीडियो लेक्चर की इस सीरीज पर आज हमारा लेक्चर नंबर 52 है और हम यहाँ पर increment और decrement ऑपरेटर के बारे में क्या कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं। तो आज के लेक्चर पर हमें एक एग्जाम्पल को सॉल्व करना है कि इस एग्जाम्पल का आउटपुट क्या आकर डिस्प्ले होना चाहिए। और यहाँ पर x की वैल्यू कितनी चल रही है, 3 चल रही है, ठीक है। तो x प्लस प्लस कुछ यहाँ पर ये ऑपरेशन हमें क्या करना है, x के करस्पॉन्डिंग परफॉर्म करना है और क्या होगा, बाय में जाकर वैल्यू स्टोर होने वाली है। अच्छा देखो यहाँ पर x, पहली बात तो देखो x की वैल्यू निकालना है तो उसका बिल्कुल सिंपल तरीका है कि x कितने बार increment हो रहा है, 1 2 3 और 4, तो टोटल 4 टाइम्स increment हो रहा है। तो x की वैल्यू यहाँ पर फाइनली 3 से 4 increment होने पर 7 ही आने वाली है। और यदि आप बात करते हो यहाँ पर, यहाँ पर भी x कितने बार increment हो रहा है, 4 टाइम्स, तो 7 से यहाँ पर x की वैल्यू आपकी कितने आने वाली है, 11 आने वाली है। ये तो बिल्कुल सिंपल है। लेकिन हमें क्या करना है ये समझना है कि यदि हमें y की वैल्यू को निकालना है तो हम उसे कैसे निकालेंगे, ठीक है। आ, तो चलो हम इसे सॉल्व करने की क्या करते हैं, कोशिश करते हैं कि यदि x इक्वल टू कितना चल रहा है, 3 चल रहा है, और आपको निकालना है y equal to x plus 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 x plus x plus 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 x, ठीक है। तो एक बार हम चेक करते हैं कि हमें यही ऑपरेशन परफॉर्म करना है या फिर और कुछ। हाँ जी, तो यही ऑपरेशन क्या करना है, हमें परफॉर्म करना है। तो इस कंडीशन पर x की वैल्यू पहले कितनी आ रही है, 3, तो 3 का 3 क्या, कौन सा increment है, पोस्ट increment, इसलिए 3 असाइन होगा। लेकिन असाइन होने के बाद कितना हो जाएगा, 4, तो 4 से प्री increment के कारण यहाँ पर कितना हो जाएगा, 5, यहाँ पर पोस्ट increment है इसलिए 5 का 5 असाइन होगा, लेकिन हो कितना जाएगा, 6, और ये प्री increment होने के कारण कितना हो जाएगा, 7। तो जब y की वैल्यू को आप यहाँ पर कैलकुलेट करते हो तो सभी का एडिशन करने पर y इक्वल टू कितना आ रहा है यहाँ पर, 2 0 20, और x की फाइनल वैल्यू कितनी है अपने पास, 7, x इक्वल टू 7 यहाँ पर आउटपुट आकर क्या होना चाहिए, डिस्प्ले होना चाहिए। मतलब यहाँ पर x अपना 7 आ चुका है और यहाँ पर y कितना आना चाहिए, 2 0, मतलब 20 आकर डिस्प्ले होना चाहिए। अच्छा, नेक्स्ट वाली कंडीशन अपनी क्या है, इससे हम देखते हैं और इससे क्या करते हैं, सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। आ, तो चलो ठीक है। तो अब इस कंडीशन पर यहाँ पर y की वैल्यू आकर क्या डिस्प्ले होगी, हमें ये क्या करना है, समझने की कोशिश करना है। अच्छा ठीक है, देखो यहाँ पर जो आपका वेरिएबल है वो कौन सा है, y equal to plus plus x. देखो x की वैल्यू अभी कितनी चल रही है, 7, तो 7 से प्री increment होने के कारण यहाँ पर x की वैल्यू कितनी हो जाने वाली है, 8। फिर साइन कौन सा है, माइनस का। अब कौन सा increment है, पोस्ट, तो 8 का 8 ही यहाँ पर असाइन होगा, लेकिन हो कितना जाएगा, 9, ठीक है। ये कितना increment है, प्री increment है, इसीलिए यहाँ पर 9 से कितना होने वाला है, टेन और फिर अगला क्या है? पोस्ट increment है, इसलिए टेन का टेन ही असाइन होगा। लेकिन हो कितनी जाएगी वैल्यू उसकी? इलेवन। तो x की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ पर? इलेवन। और जब एट में से एट माइनस है ना तो ये कट कट जाएगा यहाँ पर। तो कितना बच गया? दस और दस बीस मतलब यहाँ पर आउटपुट कितना आना चाहिए? इलेवन और ट्वेंटी। आउटपुट आकर डिस्प्ले होना चाहिए। सेवन ट्वेंटी और इलेवन ट्वेंटी। यदि हम एग्जाम्पल नंबर ट्रिपल वन हम चल रहा है, ठीक है, इसे कंपाइल करते हैं java C demo one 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 dot java, ठीक है। तो यदि हमने इसे कंपाइल करा तो ठीक है, कंपाइल हो गया ये प्रोग्राम। और यदि हमने क्या करा, इस एग्जाम्पल को रन करा तो हमारा ये एग्जाम्पल रन भी हो गया और आउटपुट 720 और 1120 आकर क्या हो गया, यहाँ पर डिस्प्ले हो गया है। तो क्लियर है आपको वर्किंग प्रोसेस कैसे इन प्रोग्राम्स को सॉल्व करना है। चलो हम नेक्स्ट एग्जाम्पल के पास चलते हैं और इस प्रोग्राम को सेव करते हैं 112 नंबर के नाम से 112 नंबर का एग्जाम्पल। अच्छा समझिएगा यहाँ पर ध्यान से कि हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं। अब हमें यहाँ पर क्या सॉल्व करना है। सबसे पहले तो जो चीज़ें हमारी काम की नहीं है उन्हें क्या कर रहे हैं, हम यहाँ से हटा रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें हमने क्या कर दी, यहाँ से हटा दी। आपको जो ऑपरेशन यहाँ पर सॉल्व करना है कि यदि x की वैल्यू कितनी है टू और उसके करस्पॉन्डिंग यदि यहाँ पर माइनस माइनस होता, यहाँ पर भी माइनस होता, यहाँ पर भी माइनस होता और यहाँ पर भी माइनस होता, हम x की वैल्यू यहाँ पर एट कर देते हैं, ठीक है। और यदि यहाँ पर भी माइनस होता, यहाँ पर भी माइनस होता, हम सभी जगह हमने क्या कर दिया, माइनस कर दिया। तो इस कंडीशन पर आउटपुट क्या और क्यों आकर डिस्प्ले होना चाहिए x और y का। तो इसे क्या करना है, आपको सॉल्व करने की कोशिश करना है। बाकी हम इस एग्जाम्पल को नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। तब तक के लिए ओके बाय।